दोस्तों, आप देख सकते हो हमने एसबीआई बैंक से इंस्टेंट पर्सनल लोन के लिए अप्लाई किया और हमारे सामने लिखा हुआ आ रहा है congratulations you are eligible for for an instant pre approved loan of अस्सी हज़ार, no branch visit, no documentation और इंस्टेंट क्रेडिट। मतलब आप अस्सी हज़ार रुपये के प्री अप्रूव्ड लोन के लिए एलिजिबल हैं। इसके लिए ना तो आपको बैंक जाना होगा, ना आपको कोई डॉक्यूमेंट देना होगा, बस आप अप्लाई करेंगे, अप्लाई करते ही इंस्टेंट आपके बैंक अकाउंट के अंदर आ जाएगा। तो यहाँ पर हमें जो लोन दिया जा रहा है वो टोटल अस्सी हज़ार रुपये का दिया जा रहा है, लेकिन हम यहाँ पर अस्सी हज़ार रुपये का लोन ना लेकर सिर्फ हम पचास हज़ार दो सौ रुपये के लिए अप्लाई करते हैं और उसके बाद नेक्स्ट करते हैं। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ आ जाता है congratulations we have received your application, please check your saving bank account for the credit of loan amount. मतलब आपका जो एप्लीकेशन है वो हमें रिसीव हो चुका है, कृपया आप आपका जो बैंक अकाउंट है उसको चेक करें, हमने आपका लोन का पैसा आपके बैंक अकाउंट के अंदर डाल दिया है। उसके तुरंत बाद ही हमने यहाँ पर हमारा जो बैंक स्टेटमेंट है वो देखा तो हमने यहाँ पर पाया कि पचास हज़ार दो सौ रुपये हमारे बैंक अकाउंट के अंदर इंस्टेंट रिसीव हो चुके हैं, वो भी बिना किसी डॉक्यूमेंट के, और यहाँ पर हमसे किसी प्रकार का कोई भी प्रोसेसिंग चार्ज नहीं लिया गया है।
आज का यह वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है जो एसबीआई बैंक यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से इंस्टेंट पर्सनल लोन लेना चाहते हैं। एसबीआई बैंक से इंस्टेंट पर्सनल लोन लेने के तीन तरीके हैं। पहला तरीका तो है कि आप किसी भी एसबीआई बैंक की ब्रांच के अंदर जाकर, जिस वाली ब्रांच में आपका खाता है उस वाली ब्रांच में जाकर आप इंस्टेंट पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सेकंड जो तरीका है वो है कि आप एसबीआई बैंक की ऑफिशियल लोन वाली वेबसाइट पर जाकर आप वहां से ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन के थ्रू या कंप्यूटर के through online instant personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो थर्ड तरीका है वो है एसबीआई का मोबाइल बैंकिंग योनो ऐप के थ्रू लोन के लिए अप्लाई करने का। अगर आप एसबीआई बैंक का योनो मोबाइल ऐप यूज में लेते हैं तो आप योनो ऐप के थ्रू भी इंस्टेंट पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप भी एसबीआई बैंक से इंस्टेंट पर्सनल लोन लेना चाहते हैं, बिना बैंक जाए घर बैठे अपने मोबाइल फोन के थ्रू अप्लाई करना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो को आप पूरा देखें। आज की इस वीडियो में मैं आपको दोनों ऑनलाइन तरीके बताऊंगा कि किस प्रकार से आप एसबीआई बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको एसबीआई बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट से लोन नहीं मिलता है या फिर आप एसबीआई बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट से लोन के लिए अप्लाई नहीं करना चाहते तो किस प्रकार से आप एसबीआई बैंक के जो मोबाइल ऐप है yono app, आप उस वाले yono app के थ्रू किस प्रकार से इंस्टेंट personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इस बताए हुए तरीके से इंस्टेंट personal loan के लिए अप्लाई करोगे तो यहाँ पर आपको लोन लेने के लिए किसी प्रकार का कोई भी आपको डॉक्यूमेंट नहीं देना होगा और ना ही आपको यहाँ पर कभी बैंक जाना होगा। आपको बस लोन लेने के लिए ऑनलाइन अपने मोबाइल फोन से अप्लाई करना होगा और अप्लाई करते ही आपको पता लग जाएगा कि आप इतने रुपए के लोन के लिए एलिजिबल हैं और जितने रुपए के लोन के लिए भी आप एलिजिबल होंगे, अगर आप उसको अप्लाई करेंगे तो इंस्टेंट ही आपका जो लोन का पैसा है इंस्टेंट ही आपके बैंक अकाउंट के अंदर बिना किसी डॉक्यूमेंट के ट्रांसफर कर दिया जाएगा।
तो यहाँ पर आप सबसे पहले मैं आपको यह बता देता हूँ कि एसबीआई बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट से आप किस प्रकार से लोन ले सकते हो, ऑफिशियल वेबसाइट से किस प्रकार से आपको लोन के लिए अप्लाई करना होता है और जो आपको एसबीआई बैंक से लोन दिया जाता है उसकी जो डिटेल्स है वो क्या है, कितना यहाँ पर इंटरेस्ट रेट लगता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स देने होते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर यह चीज़ समझ लो। तो हम यहाँ पर इस चीज़ को समझने के लिए वेबसाइट से लोन के लिए अप्लाई करने के लिए हम यहाँ पर एसबीआई बैंक की जो ऑफिशियल वेबसाइट है लोन वाली, हम इस वाली वेबसाइट पर आ गए हैं। आपको इस वाली वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप भी इस वाली वेबसाइट पर आ सकते हैं। जब आप इस वाली वेबसाइट पर आएंगे तो आप नीचे देखोगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा पर्सनल लोन्स का, और यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर टोटल आपको आठ तरीके के personal loan SBI bank provide करवाता है। सबसे पहले नंबर वाला जो personal loan है वो है एक्सप्रेस फ्लेक्सी। जिन लोगों का एसबीआई बैंक के अंदर सेविंग अकाउंट है और जो लोग ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी लेना चाहते हैं उन लोगों को यहाँ पर एक्सप्रेस फ्लेक्सी के तहत लोन दिया जाता है। इसके अलावा सेकंड नंबर वाला जो लोन है वो है एसबीआई पेंशन लोन। जिन लोगों को एसबीआई बैंक अकाउंट में अपनी पेंशन मिलती है, जो भी लोग पेंशनधारी हैं वो यहाँ पर एसबीआई पेंशन लोन के तहत लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लोन के लिए अप्लाई करने के लिए उनको नीचे अप्लाई now का बटन मिल जाता है, बस अप्लाई now पर क्लिक करके उनको अप्लाई कर देना होता है। उसके बाद जिन लोगों का एसबीआई बैंक के अंदर सैलरी अकाउंट है और वो एसबीआई बैंक से अगर लोन लेना चाहते हैं तो वो SBI express credit loan के तहत लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए बस उनको जस्ट अप्लाई now पर क्लिक करना होता है। इसके अलावा यहाँ पर हमारा सबसे जो फेवरेट लोन है और जिस वाले लोन के लिए आपको किसी प्रकार का कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं देना होता, ना ही आपको बैंक जाना होता है, वह वाला यहाँ पर जो लोन है वो है फोर्थ नंबर वाला प्री अप्रूव्ड personal loan. लेकिन इस वाले लोन को लेने का जो प्रोसेस है थोड़ा अलग है।
इस वाले लोन के लिए आप ऑनलाइन वेबसाइट के थ्रू अप्लाई नहीं कर सकते। यह जो लोन है यह सिर्फ आपको योनो ऐप से अप्लाई करने का ऑप्शन मिलता है। तो इस वाले लोन के लिए किस प्रकार से अप्लाई करना होता है वो भी मैं आगे चल के आपको बता दूंगा। सबसे पहले वेबसाइट के थ्रू कौन-कौन से लोन के लिए अप्लाई किया जाता है वो वाले लोन मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर अगर आपके पास कोई सिक्योरिटी है तो आप उसके अगेंस्ट में लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर जो लोन्स के टर्म्स एंड कंडीशन है वो आपको यहाँ पर बताई हुई है। इसके अलावा अगर आपका यहाँ पर एसबीआई बैंक के साथ सैलरी अकाउंट नहीं है या फिर आपका एसबीआई के अंदर अकाउंट नहीं है तो भी आप यहाँ पर SBI quick personal loan के तहत लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए जस्ट आपको अप्लाई now पर क्लिक करना होता है। उसके बाद आपके सामने एक नई वेबसाइट खुल जाती है और आप उस वाली वेबसाइट से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपका खाता एसबीआई बैंक के अंदर है और आपकी जो सैलरी है वो एक लाख या एक लाख से ज़्यादा है तो आप SBI express ई लाइट के तहत लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको डिफेंस गवर्नमेंट सैलरी पैकेज मिलता है तो आप यहाँ पर रियल टाइम एक्सप्रेस क्रेडिट इस वाले लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने आपको ओवरऑल सारे जितने भी लोन्स एसबीआई प्रोवाइड करवाता है उसकी जो लिस्ट है, उसकी जो डिटेल्स है वो मैंने आपको बता दी है। अगर आपको किसी भी लोन्स की पूरी डिटेल्स के बारे में जानना है कि उसके बारे में क्या-क्या फीचर्स हैं, उसके बेनिफिट्स क्या-क्या हैं, आपको कितना इंटरेस्ट रेट देना होगा, प्रोसेसिंग फीस कितना देना होगा, तो यहाँ पर आपको मोर इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन मिलता है। आप इस पर क्लिक करके किसी भी लोन की जो डिटेल्स है उसके बारे में जान सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको सारे जो लोन के प्रोसेस हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं। तो यहाँ पर ओवरऑल जितने भी तरीके के लोन्स आपको दिए जाते हैं उन वाले लोन्स के लिए अप्लाई करने के लिए, उन वाले लोन्स को लेने के लिए आपको एसबीआई बैंक के अंदर सैलरी अकाउंट होना जरूरी है। इसके अलावा आपकी कोई ना कोई एक इनकम होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो फोर्थ नंबर वाला लोन है प्री अप्रूव्ड personal loan, इस वाले लोन को लेने के लिए ना तो आपको यहाँ पर किसी प्रकार का डॉक्यूमेंट देना है और ना ही यहाँ पर जरूरी है कि आपके अकाउंट में सैलरी आनी चाहिए। यहाँ पर आप विदाउट किसी डॉक्यूमेंट के और बिना सैलरी स्लिप के आप यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो अगर आपको यहाँ पर बिना किसी डॉक्यूमेंट के लोन लेना है तो आपको यहाँ पर प्री अप्रूव्ड personal loan के लिए अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको सबसे पहले इस वाले लोन्स की जो डिटेल्स है वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर मोर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करते हैं। मोर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करने के बाद यह जो लोन है इसकी जो पूरी डिटेल्स है वो आपके सामने आ जाती है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर इस वाले लोन के जो फीचर्स हैं वो आपको बताए गए हैं कि यहाँ पर लो प्रोसेसिंग फीस में आपको यह वाला लोन दिया जाता है। यहाँ पर यह जो लोन है वो आपको इंस्टेंट दिया जाता है, बस आपको चार स्टेप्स करनी होती है और इंस्टेंट ही आपका पैसा आपके बैंक अकाउंट के अंदर डिसबर्स हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको किसी प्रकार का कोई भी फिजिकल डॉक्यूमेंट नहीं देना होता, ना ही आपको यहाँ पर बैंक विजिट करना होता है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है कि यहाँ पर आपका जो इंटरेस्ट रेट स्टार्ट होता है वो दस पॉइंट नब्बे परसेंट पर एनम से स्टार्ट होता है।
इसके अलावा यहाँ पर हमने इसके फीचर्स के बारे में जान लिया। अब हम यहाँ पर इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक कर लेते हैं। उसके लिए हम यहाँ पर एलिजिबिलिटी पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर आपको एसबीआई बैंक से प्री अप्रूव्ड personal loan लेना है तो सबसे पहले आपको यह चेक करना है कि आपको प्री अप्रूव्ड लोन मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। मतलब आप प्री अप्रूव्ड personal loan के लिए एलिजिबल हैं या फिर नहीं हैं। तो आपको यह चेक करने के लिए क्या करना है, आपको एक एसएमएस टाइप करना है और उस वाले एसएमएस में लिखना है P A P L capital letter में। उसके बाद आपको स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद आपको आपके अकाउंट का लास्ट का चार अक्षर लिखना है, जो भी आपका बैंक अकाउंट है उसके लास्ट के फोर डिजिट आपको लिखने हैं। और इस वाले मैसेज को आपको five six seven six seven six मतलब छप्पन छिहत्तर छिहत्तर पर आपको भेज देना है। भेजने के बाद आपको रिटर्न में बैंक की तरफ से मैसेज आ जाएगा और जितने रुपए के लोन के लिए भी आप एलिजिबल होंगे प्री अप्रूव्ड लोन के लिए वो वाला अमाउंट आपके सामने आ जाएगा और उसी वाले मैसेज में आपको अप्लाई का लिंक आ जाएगा, उस पर क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। इस वाले मैसेज को भेजने से आपको यह पता लगेगा कि आप इस वाले लोन के लिए एलिजिबल हैं या फिर नहीं है। अगर आप इस वाले मैसेज को नहीं भेजना चाहते तो भी आप डायरेक्ट योनो ऐप के थ्रू अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने का तरीका आगे मैं आपको बता देता हूं। उसके बाद यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर हमें इसके लिए अप्लाई करना है तो किस प्रकार से अप्लाई करना है। उसके लिए हम यहाँ पर how to avail इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको आपका जो योनो ऐप है उसके अंदर आपको लॉगिन हो जाना है। उसके बाद वहां पर आपको अवेल नाउ का ऑप्शन मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका जो भी अमाउंट है उसको सिलेक्ट करना है, ओटीपी डालना है और ओटीपी डालते ही आपका यहाँ पर अमाउंट जो भी है वो आपके सामने क्रेडिट हो जाएगा। तो मैं अब आपको यहाँ पर योनो ऐप के थ्रू लोन के लिए अप्लाई करने का तरीका बता देता हूँ।
अब आपको
YONO SBI mobile app से इंस्टेंट personal loan के लिए अप्लाई करने के लिए YONO SBI mobile app को आपको ओपन करना है। अब आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आ जाएगा। अगर आपने यहाँ पर एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए जो मैंने आपको मैसेज बताया वो मैसेज आपने अपने मोबाइल फ़ोन से सेंड कर दिया होगा तो आपको इसी वाले मोबाइल ऐप में आपको प्री अप्रूव्ड का ऑफर आ जाएगा। आप नीचे देखेंगे तो हमारे सामने हम यहाँ पर प्री अप्रूव्ड personal loan के लिए एलिजिबल हैं क्योंकि हमने यहाँ पर मैसेज को पहले ही सेंड कर दिया था। तो यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है congratulations you are eligible for an instant pre approved loan of अस्सी हज़ार, no branch visit, no documentation, instant credit. यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप अस्सी हज़ार रुपये के प्री अप्रूव्ड लोन के लिए एलिजिबल हैं। इसके लिए ना तो आपको बैंक जाना होगा ना कोई डॉक्यूमेंट देना होगा, इंस्टेंट ही जो अस्सी हज़ार रुपये है वो आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिए जाएंगे। अब आपको यहाँ पर लोन लेने के लिए जस्ट आपको अवेल नाउ पर क्लिक करना है। लेकिन उससे पहले अगर आपने एसएमएस नहीं भेजा है, आपने अपनी एलिजिबिलिटी चेक नहीं की है, अब आप डायरेक्ट लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो डायरेक्ट आप यहाँ से अवेल नाउ पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर प्री अप्रूव्ड लोन ऑफर नहीं करता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको थ्री लाइंस का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है।
उस
उसके बाद यहाँ पर आपको एक सेक्शन मिलेगा लोन्स का, आपको लोन्स पर क्लिक करना है।
उसके
उसके बाद यहाँ पर आपको एक सेक्शन मिलेगा पर्सनल लोन का, आपको पर्सनल लोन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा नीचे नीचे real time express credit loan का, आपको जस्ट नीचे ऑप्शन मिलेगा अप्लाई नाउ का, आपको अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है।
है।
इतना करते ही अब आपसे यहाँ पर आपका जो भी पैन कार्ड नंबर है वो आपसे मांगा जाएगा। यहाँ पर आप अपना पैन कार्ड नंबर लिखेंगे, नीचे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, उसके बाद वैलिडेट पर क्लिक करेंगे, आपके पैन कार्ड की डिटेल यहाँ पर वैलिडेट हो जाएगी। उसके बाद अब आपको यहाँ पर आपका जो लोन अमाउंट है वो आपको यहाँ पे भरना होगा। यहाँ पर आप मैक्सिमम 20 लाख रुपए के लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर जितने रुपए का भी लोन चाहिए वो वाला लोन अमाउंट आपको यहाँ पे लिखना है। और उसके बाद लोन अमाउंट लिखते ही आपका यहाँ पर लोन अमाउंट की डिटेल भी वेरीफाई हो जाएगी।
उस
उसके बाद अब आपको यहाँ पर आपका जो एम्प्लॉयमेंट डिटेल है वो आपको देना होगा, मतलब आप कहाँ पर जॉब करते हैं, आपका क्या बिजनेस है, आपका धंधा क्या है, वो आप यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद आप अपने बिजनेस को कब से चला रहे हैं, उसका जो भी एड्रेस वगैरह है, उसका जो भी टाइप है, अपना जो वर्क एक्सपीरियंस है वो आप यहाँ पे लिखेंगे।
ये
सारी डिटेल भरते ही आप यहाँ पर जितने रुपए के लोन के लिए भी एलिजिबल होंगे वो वाला अमाउंट आपके सामने आ जाएगा। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि हम यहाँ पर अस्सी हज़ार रुपये के प्री अप्रूव्ड लोन के लिए एलिजिबल हैं, तो हमें यहाँ पर ऊपर की तरफ बता दिया है और बेस्ट ऑफर टू you अस्सी हज़ार और नीचे लिखा हुआ है लोन अमाउंट अस्सी हज़ार।
ओवर
हम यहाँ पर बीस हज़ार रुपये से लेकर अस्सी हज़ार रुपये का जो लोन है वो बारह महीनों के लिए ले सकते हैं। हम यहाँ पर महीनों को कम ज़्यादा नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर जो हमें लोन दिया जा रहा है वो फिक्स बारह महीनों के लिए दिया जा रहा है। इसके अलावा आप नीचे देखोगे तो यहाँ पर हम अगर अस्सी हज़ार रुपये का लोन लेते हैं तो यहाँ पर हमारी जो इंटरेस्ट रेट लगेगा वो यहाँ पर ग्यारह पॉइंट पच्चीस परसेंट लगेगा और हमारी जो हर महीने बारह बारह महीने तक लगातार जो हर महीने किस्त आएगी वो यहाँ पर सात हज़ार अस्सी रुपये आएगी। तो हम यहाँ पर जो लोन लेना चाहते हैं वो अस्सी हज़ार का नहीं लेना चाहते, हमने यहाँ पर लोन अमाउंट कम कर दिया है, हम यहाँ पर पचास हज़ार का लेना चाहते हैं तो हमने यहाँ पर पचास हज़ार दो सौ रुपये कर दिया है और महीने जो हैं हमारे लोन के वो बारह महीने हैं। इसके अलावा आप नीचे देखोगे तो हमारा जो इंटरेस्ट रेट लग रहा है वो ग्यारह पॉइंट पच्चीस परसेंट लग रहा है। इसी प्रकार से हमारी लगातार बारह महीने तक जो किस्त आएगी, ई एम आई आएगी, वो टोटल चार हज़ार चार सौ तियालीस रुपये आएगी। उसके बाद जितने रुपए का भी आपको लोन चाहिए उसको आपको सिलेक्ट करना है। लोन को सिलेक्ट करते ही आपके लोन में कितना आपको इंटरेस्ट रेट देना पड़ रहा है, आपकी ईएमआई कितनी आएगी, आपकी प्रोसेसिंग फीस कितनी लगेगी, वो आपको यहाँ पर बता दी जाएगी। जैसे अगर आप देखोगे तो हम यहाँ पर लेटेस्ट लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं 2023 के अंदर, तो हमें यहाँ पर किसी प्रकार का प्रोसेसिंग फीस नहीं देना पड़ रहा है क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है कि अभी एसबीआई बैंक ने एक स्पेशल ऑफर चलाया हुआ है, उसकी वजह से हमें यहाँ पर किसी प्रकार का यहाँ पर कोई भी प्रोसेसिंग फीस नहीं देना पड़ रहा है। लेकिन अगर आप यहाँ पर इकतीस एक दो हज़ार तेईस के बाद लोन के लिए अप्लाई करोगे तो हो सकता है आपसे यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस चार्ज कर ली जाए। उसके बाद जो भी आपका बैंक अकाउंट नंबर होगा वो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर आपका जो भी पैसा आएगा वो इसी वाले बैंक अकाउंट के अंदर आएगा। आप यहाँ पर आंख के निशान पर क्लिक करके अपना बैंक अकाउंट नंबर देख सकते हैं। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा ईएमआई पेमेंट स्टार्ट डेट का, आपको कैलेंडर का ऑप्शन मिल जाता है। आप इस पर क्लिक करके जिस भी डेट को आप सेलेक्ट करोगे उसी वाले डेट से आपकी ईएमआई कटना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर आप अपने मनपसंद अकॉर्डिंग जिस भी डेट को ईएमआई कटवाना चाहते हो उस वाली डेट को, उस वाली तारीख को आपको सेलेक्ट करना है। जो भी तारीख आप यहाँ पर सेलेक्ट करोगे उसी तारीख को, उसी डेट को ऑटोमेटिक आपके अकाउंट से आपकी जो किस्त है, आपकी जो ईएमआई है वो ऑटोमेटिक कट हो जाएगी। यहाँ पर डेट सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
उसके
उसके बाद जो भी आपका लोन अमाउंट है, जो भी आपने डिटेल्स भरी है, उसका जो प्रीव्यू है वो वाला प्रीव्यू आपको यहाँ पर बताया जाएगा। यहाँ पर आप अपना प्रीव्यू देखेंगे, प्रीव्यू देखेंगे तो आपको यहाँ पर ऊपर आपका जो भी लोन अमाउंट है वो बता दिया जाएगा। नीचे आपको कितने महीनों के लिए लोन दिया जा रहा है वो आपको बता दिया जाएगा। आपकी हर महीने कितनी किस्त आएगी वो आपको बता दी जाएगी। आपका प्रोसेसिंग फीस कितना लग रहा है वो आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा। उसके बाद जो भी आपका अकाउंट नंबर है वो आपको बता दिया जाएगा और जिस भी डेट से आपकी ईएमआई कटना स्टार्ट होगी वो वाली डेट आपको यहाँ पर बता दी जाएगी। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
उस
उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ टर्म्स एंड कंडीशन आएंगी, आप इसको रीड करेंगे। उसके बाद चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे और कंफर्म पर क्लिक करेंगे।
उसके
उसके बाद जो भी आपका मोबाइल नंबर होगा, जो आपका बैंक के साथ लिंक होगा, उस पर एक ओटीपी जाएगा, वह वाला ओटीपी आप यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद सबमिट करेंगे।
उसके।
उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा congratulations we have received your application, please check your saving bank account और यहाँ पर आपका account number for the credit of loan amount, मतलब कॉन्ग्रेचुलेशंस आपका एप्लीकेशन हमें प्राप्त हो चुका है और जो भी आपका लोन का पैसा है वो हमने आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिया गया है। कृपया करके अपना बैंक अकाउंट चेक करें। तो अकाउंट में पैसा चेक करने के लिए तुरंत हम हमारा जो मोबाइल ऐप है उसे वापस से ओपन करते हैं और उसके बाद अकाउंट्स पर क्लिक करते हैं। उसके बाद हमारा यहाँ पर अकाउंट नंबर आ जाएगा, हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर हमारे अकाउंट का स्टेटमेंट देख सकते हो, लास्ट ट्रांजैक्शन देख सकते हो। यहाँ पर पचास हजार दो सौ रुपये हमारे बैंक अकाउंट के अंदर तुरंत के तुरंत रिसीव हो चुका है और यहाँ पर हमारा किसी प्रकार का कोई भी प्रोसेसिंग चार्ज नहीं कटा है। तो अगर आपको भी एसबीआई बैंक से इंस्टेंट पर्सनल लोन लेना है तो आप किस प्रकार से ले सकते हैं, उसका जो पूरा प्रोसेस है वो मैंने आपको बता दिया है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।
इसके अलावा अगर आपको एसबीआई बैंक से इंस्टेंट personal loan लेने में किसी प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमें नीचे कमेंट करके लिख सकते हैं, या फिर मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Instagram और Telegram का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर डायरेक्ट आप हमें Instagram और Telegram पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि जो भी हमें वहाँ पर डायरेक्ट मैसेज करता है हम उनका हंड्रेड परसेंट रिप्लाई देने की कोशिश करते हैं।